नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। तो आज हम बात करेंगे DElEd BTC admission 2022 latest update के बारे में। तो आज हमारी तारीख हो चुकी है 17 जून 2022 की बड़ी अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे आज की breaking news. DElEd BTC 2022 latest update के बारे में इस वीडियो में देखेंगे। आवेदन शुरू हो चुका है, यहाँ पर करें सबसे पहले आवेदन। जी हाँ दोस्तों, हमने कमेंट बॉक्स में आप लोगों के लिए लिंक दे रखा है जहाँ से आप लोग सबसे पहले अपना आवेदन कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, जब रजिस्ट्रेशन करेंगे तो पार्ट वन में आपका नाम पूछा जाएगा, आपके पिताजी का नाम, माताजी का नाम, date of birth, category, sub category, gender, email ID, phone number. देखिए ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर बिल्कुल सही सही आपको डालना है, ठीक है। और देखिए आपके मन में एक सवाल था कि क्या बारहवीं पास छात्रों को मिलेगा आवेदन का मौका। देखिए दोस्तों, जब रजिस्ट्रेशन का पार्ट वन रहता है तो सबसे पहले दोस्तों आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन डिटेल्स में आपका क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएशन के नंबर मांगे जाते हैं। तो सिंपल सी बात है, अगर आपका फाइनल ईयर का रिजल्ट नहीं आया, बीए, बीएससी, बीटेक अगर आप कुछ भी कर रहे हैं तो भैया आप form नहीं डाल पाएंगे, आवेदन नहीं कर पाएंगे। तो आपको इंतजार करना पड़ेगा कि आपका रिजल्ट फाइनल ईयर का आए। इंटरनेट वाले रिजल्ट है लेकिन आना चाहिए, ठीक है। तो आपको अपनी यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर लेनी है, बोर्ड या यूनिवर्सिटी, कॉलेज का नाम आप यहाँ पर डालेंगे। पासिंग ईयर अगर आप इस साल कंप्लीट हो रहा है बी ए बी एस सी तो 2022। आपका रोल नंबर, मार्कशीट नंबर अगर आपके पास नहीं है तो नॉट अवेलेबल एन ए लिख दीजिएगा। अगर आपके पास फाइनल ईयर का रिजल्ट आ गया, ओरिजिनल रिजल्ट है ना, तो उस पर मार्कशीट नंबर लिखा होगा। जैसे आपके पास हाई स्कूल या इंटर का रिजल्ट होगा तो आप वहाँ पर देख सकते हैं, आपका मार्कशीट नंबर शो करता है। टोटल नंबर, कितने नंबर प्राप्त किए हैं, यहाँ परसेंटेज आ जाएगी, ठीक है। यहाँ पर नेक्स्ट कर देंगे। ये दोस्तों पार्ट वन का आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब चलिए आपके मन में जो सवाल था उसको देखते हैं। DElEd BTC करके कैसे मिलती है नौकरी? जी हाँ दोस्तों, सभी बच्चों के मन में सिर्फ एक सवाल है कि हम DElEd या btc का कोर्स कर लेंगे तो नौकरी कैसे मिलेगी। तो जब आपका DElEd का कोर्स दो साल का होता है, पहले ये समझ लीजिए दो साल में टोटल आपको चार सेमेस्टर के एग्जाम देने पड़ेंगे। और आपको बता दें, हर सेमेस्टर एग्जाम से पहले आपको एक महीने की टीचिंग करनी पड़ती है। आपने देखा होगा कि आपके जो दोस्त, संगी, यार कोई भी हो सकता है कि जो प्राइमरी स्कूल में जाते होंगे एक महीने की टीचिंग करने के लिए, ठीक है। तो DElEd कोर्स की एक और बात आपको बता दें, खास बात यह है कि यहाँ पर कोई छुट्टी आपको नहीं मिलती। दो साल का रेगुलर कोर्स है, इसमें ये नहीं कि ठंडी गर्मी की कोई अलग से छुट्टी होती है, ठीक है। कोरोना का जब समय था तो बच्चों को खूब फ़ायदा हुआ, लंबी छुट्टियाँ देखने को मिली। लेकिन अभी अगर आप ये सोचेंगे कि छुट्टी मिलेगी तो ये बिल्कुल गलत है। एक बात और, आवेदन करते समय ना करे कोई गलती, संशोधन का कोई अवसर नहीं। जी हाँ दोस्तों, आवेदन करते समय अगर आपने अपना नाम, पिताजी का नाम कुछ भी गलत करेंगे तो भैया करेक्शन का कोई मौका आपको नहीं मिलेगा। तो इस बात का जरा ध्यान रखना है कि बाद में आप फीस पेमेंट कर देंगे, उसके बाद भी देखिए दिक्कत होगी। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यही रहती है करेक्शन में कि आपका हाई स्कूल, इंटर और ग्रेजुएशन इनमें से अगर आपने किसी भी, ठीक है, एग्जाम का नंबर ज़्यादा डाल दिया रिजल्ट में, मान लेते हैं आपके हाई स्कूल में पचहत्तर परसेंट, पचहत्तर दशमलव एक परसेंट आप जल्दबाजी में पचहत्तर दशमलव दो कर दिए, तो भैया फिर आपको डायरेक्ट admission के थ्रू ही admission मिल पाएगा, फिर काउंसलिंग के थ्रू आपको admission नहीं मिलेगा। देखिए जो डीएलएड में चयन आपका होता है वो मेरिट के आधार पर होता है और मेरिट को आप प्रभावित करेंगे ऐसा माना जाता है अगर आपने गलती से ज़्यादा नंबर डाल दिया। क्योंकि देखिए दोस्तों, जब भी आपसे aavedan मांगा जा रहा है, जब सभी बच्चों aavedan कर लेंगे तो उसके बाद देखिए पता है क्या जारी होगा, रैंक लिस्ट जारी की जाती है। ठीक है, रैंक लिस्ट कैसे बनती है, जिन बच्चों का नंबर ज़्यादा है। अगर आपका मान लीजिए हाई स्कूल में साठ परसेंट आ रहा है और भैया डाल रहे हैं आप नब्बे परसेंट, तब तो आप टॉप मेरिट लिस्ट में चले जाएंगे, तो भैया आपको आराम से सरकारी कॉलेज मिल जाएगा। इसीलिए कोई बच्चा अगर छोटी सी भी गलती करता है aavedan करते समय, ठीक है, नंबर के साथ थोड़ी सी भी अगर आपने छेड़खानी कर दी तो फिर आपको काउंसलिंग के थ्रू कॉलेज नहीं मिल पाएगा। ठीक है, इस बात का ज़रा ध्यान रखिएगा, नंबर गलती से भी एक नंबर ज़्यादा नहीं होना चाहिए, भले दो नंबर कम डाल देंगे तो चल जाता है, क्योंकि आप फिर मेरिट को प्रभावित नहीं कर रहे हैं। लेकिन नंबर ज़्यादा डालने का मतलब है आप मेरिट को जानबूझकर प्रभावित कर रहे हैं। ठीक है, तो डीएलएड करने वाले छात्रों के लिए बड़ी खुशखबरी। देखिए मामला हाई कोर्ट में चल रहा है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती में बीएड रहेगा या नहीं। देखिए आपको बता दें, आपके ही साथी काफ़ी बच्चे बीएड में aavedan सिर्फ इसलिए कर देते हैं कि उनको लगता है कि बीएड को प्राथमिक शिक्षक भर्ती के साथ साथ टीजीटी, एलटी ग्रेड और वैकेंसियों में फ़ायदा मिलता है। लेकिन इसको ज़रा समझ लीजिए कि बीएड का भविष्य दोस्तों अभी क्लियर नहीं है। प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर मामला कोर्ट में जुलाई में सुनवाई होगी। जो भी अपडेट आएगी अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे और आप लोग अपडेट पर नज़र बनाए रखिएगा। अगर आप डीएलएड और बीएड दोनों का form डाल रहे हैं, देखिए गाइस, अगर आप बीएड का form डालें भी एंट्रेंस एग्जाम वहाँ पर होगा। ठीक है, अगर आपको सरकारी कॉलेज मिल जाता तो आप एक बेहतर विकल्प है बीएड भी, लेकिन अगर आपको बीएड में भी प्राइवेट कॉलेज ही मिल रहा है और डीएलएड में भी प्राइवेट मिल रहा है तो आप डिसाइड ये कर लीजिएगा कि आपको टीजीटी वैकेंसी निकालनी है कि आपको प्राथमिक शिक्षक भर्ती निकालनी है। और आपको बता दें प्राथमिक भर्ती में ही ज़्यादा पदों पर वैकेंसी आती है। अगर आपने नाम सुना होगा उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती, ये भी प्राइमरी भर्ती ही थी। अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती, ये भी प्राइमरी ही भर्ती थी। ठीक है, तो इसको ज़रा ध्यान में रखिएगा, गलती आपसे ना होने पाए। काफ़ी बच्चे कन्फ्यूजन में होते हैं, समझ नहीं पाते कि बीएड करना सही रहेगा कि डीएलएड। तो गाइस डीएलएड का भविष्य बेहतर है फ़िलहाल में, क्योंकि मामला कोर्ट में चल रहा है। नहीं तो पिछले साल तक बीएड एक अच्छा विकल्प था, लेकिन जब से मामला कोर्ट में गया है, राजस्थान सरकार के कुछ बड़े फैसले देखने को मिले, तब से भैया बच्चे डरे डरे फिर रहे हैं। ठीक है, क्योंकि देखिएगा इस बीएड के छात्रों को जब आराम से टीजीटी और कुछ अन्य वैकेंसियों में फ़ायदा मिल जाता है तो यहाँ डीएलएड छात्रों को भी मिलना चाहिए। देखिए मेन बात यह था, जब बीएड को एंट्री दी गई थी, ठीक है, प्राथमिक शिक्षक भर्ती में, तब डीएलएड छात्रों की संख्या काफ़ी कम थी। लेकिन अब आपको बता दें डीएलएड करने वाले छात्रों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, तो कुछ भी हो सकता है। अब आपके मन में एक और सवाल होगा कि सरकारी कॉलेज लेना चाहिए आपको डीएलएड या btc में या प्राइवेट।
देखिए, प्राइवेट कॉलेज उन बच्चों के लिए होता है जो बच्चे भैया कॉलेज नहीं जा पाते, घर बैठे सोचते हैं भैया हमारा डीएलएड हो जाए। और देखिए, कुछ बच्चों की किस्मत अच्छी होती है, उनको स्कॉलरशिप भी मिल जाती है। ठीक है, हम स्कॉलरशिप के लिए भैया आपकी किस्मत को ही कहेंगे कि काफ़ी ऐसे बच्चे होते हैं जिनकी स्कॉलरशिप नहीं आती। ठीक है, इसको ज़रा ध्यान रखिएगा। सरकारी कॉलेज के दोस्तों अगर बात रही तो सरकारी कॉलेज में आपको एक साल का दस हज़ार दो सौ रुपये फ़ीस देना है और प्राइवेट कॉलेज में एक साल का इकतालीस हज़ार। किस्मत अच्छी रही तो भैया आपके इकतालीस के इकतालीस हज़ार रुपये स्कॉलरशिप के वापस आ जाएंगे, लेकिन किस्मत ख़राब तो हो सकता है कि आपको एक रुपये भी ना मिले। तो इसको ज़रा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और जो भी अपडेट आएगी अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे। देखिए, डीएलएड में आपको भैया मैथ पढ़ना पड़ेगा, पहला सेमेस्टर, दूसरा सेमेस्टर, तीसरा और चौथा, हर एक सेमेस्टर में दोस्तों आपको मैथ से सामना करना पड़ेगा। अब काफ़ी ऐसे बच्चे बीएड मतलब अभी डीएलएड में एडमिशन लेने वाले होंगे, भले आप बीए कर रखे हो या कुछ और कोर्स जहाँ पर आपने गणित को छोड़ रखा होगा, लेकिन डीएलएड करेंगे तो यहाँ पर आपको गणित देखने को मिलेगी। उसके बाद देखिए आगे जब आप यूपी टेट या सी टेट का पेपर देंगे टेट का, तब भी दोस्तों आपको गणित देखने को मिलेगी, वहाँ पर तीस नंबर का गणित पूछा जाता है। उसके बाद जब फाइनल पेपर होता है हमारा सुपर टेट या शिक्षक भर्ती का, तो वहाँ पर भी बीस नंबर की गणित आती है। तो बीएड कर लीजिए चाहे डीएलएड कर लीजिए, टेट और सुपर टेट में तो आपको भैया मैथ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो तैयारी अभी से बेहतर होगी तो आपका रिजल्ट भी बेहतर आएगा। तो गणित से आप पीछा छुटा नहीं सकते, ये मत सोचिएगा कि भैया चलो गणित से बच जाएंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला। तो दोस्तों जो भी अपडेट आएगी अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे, अच्छे से तैयारी करिए। एडमिशन का जो भी पूरा प्रोसेस होगा हर एक अपडेट को हम आप तक पहुंचाएंगे और आपको ये भी बताएंगे कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत आपको पड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, फाइनल ईयर में आप कैरेक्टर सर्टिफिकेट, माइग्रेशन और जो अन्य सर्टिफिकेट्स की दोस्तों पूरी लिस्ट होगी वो हम आप तक पहुंचा देंगे। ठीक है, आपको बता दें फिलहाल मोटा-मोटा हाई स्कूल, इंटर, ग्रेजुएशन, ठीक है, इन तीनों का तो रिजल्ट आपका लगने ही वाला है। और अगर ग्रेजुएशन का अगर फाइनल रिजल्ट आपके पास नहीं है तो इंटरनेट वाला रिजल्ट से काम हो जाएगा, उसके साथ आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। बाकी अन्य कॉलेज में अलग-अलग चीज़ों की डिमांड होती है, जो भी अपडेट आएगी अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे। और एक और विशेष बात कि डीएलएड जब आप करने जाएंगे तो आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को लगभग छः महीने के लिए जमा भी कर लिया जाता है। ठीक है, तो इसको ज़रा ध्यान रखिएगा। मिलते हैं एक और वीडियो में और भी अधिक अपडेट के साथ, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड। अगर आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और हर एक दिन की अपडेट आप तक पहुंचाएंगे। जैसे सत्रह तारीख को तो सत्रह, कल अट्ठारह तारीख होगी तो अट्ठारह तारीख की अपडेट। फिर मिलते हैं, stay connected, have a nice day.